तो अलग अलग कॉलेज की तरफ से यहाँ पर जानकारी देकर आप सभी को व्हाट्सएप ग्रुप में बताया जा रहा है। यूपी फ्री टैबलेट स्मार्टफोन को लेकर बड़ी अपडेट यहाँ पर आ चुकी है। अगर आपको फ्री टैबलेट और स्मार्टफोन का लाभ उठाना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर सरकार का बड़ा आदेश यहाँ पर आ चुका है, यानी कि यहाँ पर आपको ई KYC करना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो पढ़ते भी नहीं हैं, गलत तरीके से वो अपना स्मार्टफोन और टैबलेट प्राप्त कर लेते हैं, जिसकी वजह से सरकार ने यहाँ पर E-Kyc लागू कर दिया है। पहले ये नहीं होता था, लेकिन अब आप खुद अपने मोबाइल फ़ोन से E-Kyc का फॉर्म भर सकते हैं और आप अपना फ्री टैबलेट स्मार्टफोन के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। तो यहाँ पर सारी अपडेट आप सभी को मैं बताऊंगा कि आप अपना E-Kyc form को कैसे भरेंगे, आधार ekyc form कैसे सबमिट करना है। जल्दी KYC form भर दीजिएगा, क्योंकि कभी भी टैबलेट और स्मार्टफोन का वितरण हो सकता है। अगर आप अभी तक आपको नहीं मिला है तो किसी भी वक्त आप सभी को टैबलेट स्मार्टफोन दिया जा सकता है। बस आपको ये फॉर्म को भरना है। यहाँ पर आपका पेंडिंग नहीं दिखाना चाहिए। यहाँ पर आप सभी को जैसे मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिएगा जिसका भी इस प्रकार से आधार ekyc status pending दिखा रहा, उनको फॉर्म को भरना होगा। अब फॉर्म को कैसे भरना है, कैसे कहां से भरना है, सारी जानकारी आप सभी को स्टेप बाय स्टेप मैं बता देता हूं। चलिए सीधा मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। इसके लिए स्टूडेंट सिंपली आपको कुछ नहीं करना, आपको टेलीग्राम या हमारे व्हाट्सएप चैनल पे आ जाना है। वहां पे मैं डायरेक्ट इसका लिंक दे दूंगा। आप लोग देखिएगा digishakti portal के जरिए आप इसमें KYC करेंगे तो डायरेक्ट लिंक मैं दे दूंगा, तो आप सिंपली लिंक पे क्लिक करके आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां से आप लोग KYC कर लेना। यहाँ पर आप लोग देखिएगा digishakti portal का यहाँ पर ये ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर आप लोगों को KYC कैसे करना है वो मैं आप सभी को बता देता हूं। होम पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आएगा और यहाँ पर देखिएगा छात्रों द्वारा डीजी पोर्टल पर उनके आधार विवरण के लिए यहाँ पर जो KYC करना है वो यहाँ पर E-Kyc यहाँ पर करना है। meri pehchan portal बटन पर क्लिक करके अपना विवरण भरने के पश्चात वीडियो में दिखाई गई नोटिफिकेशन प्रदर्शित होगी। तो यहाँ पर आपको E-Kyc करना बहुत ही ज़रूरी है, यहाँ पर भी बताया गया है। तो आप सभी लोगों के सामने इस प्रकार का देखिए, इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आपको कैसे भरना है मैं इसको कट करके आप सभी को स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कैसे आपको फॉर्म को भरना है। आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर आना है या व्हाट्सएप चैनल पर आना है, तो वहाँ पर इस वेबसाइट का digishakti portal के वेबसाइट का ऑफिशियली लिंक दे दिया है, तो आप यहां पर क्लिक करके आसानी से इस वेबसाइट में पहुंच जाएंगे। यहां पर आप लोग देखेगा तो व्हाट्सएप चैनल या टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना अगर ज्वाइन नहीं किया है। वहां पर डायरेक्ट लिंक मैं डाल दूंगा, आप लोग आसानी से यहां पर आ सकते हैं, इस पेज पर आ जाएंगे। अगर वहां पर आपको लिंक ना देखने को मिले तो मुझे कमेंट कर देना, तो मैं तुरंत से लिंक वहां पर पब्लिश कर दूंगा। यहां पर आने के बाद आपको करना क्या है, यहां पर आपको यूनिवर्सिटी बोर्ड जो भी आपका है सेलेक्ट करना है, कॉलेज इंस्टीट्यूट सेलेक्ट करना है, इनरोलमेंट नंबर डालना है। अब इनरोलमेंट नंबर आपको कहाँ मिलेगा, तो ये आपके रिजल्ट में देखने को मिलेगा इनरोलमेंट करके नंबर, तो वो इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद कैप्चर फिल करना। अगर आपको कैप्चर समझ में ना आए तो यहाँ से आप रिफ्रेश भी कर सकते हैं। यहाँ पर बटन पर क्लिक करके कैप्चर आपका सही होना चाहिए, जैसा छोटे बड़े में है वैसा कैप्चर आपको अच्छे से जो सही है उसको देख लेना। जैसे कि यहाँ पर I D M to B यहाँ पर है, तो आपको इसको ये यहाँ पर फिल करना है, यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैं सारी जानकारी यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। यहाँ पर जैसे कि एक स्टूडेंट की जानकारी हमारे पास है, डिटेल है, तो उसी का मैं यहाँ पर केवाईसी करके बताऊंगा। उनका जो यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ है, तो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपकी जो भी यूनिवर्सिटी है वो आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। कॉलेज का नाम यहाँ पर आपको सर्च करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो आपको ध्यान से यहाँ पर कॉलेज का नाम देखना है, क्योंकि आप सभी कॉलेज यहाँ पर आ जाएंगे तो आपको कॉलेज ढूंढने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, तो आपको यहाँ पर कॉलेज को ढूंढ लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं कॉलेज को ढूंढ के सारी डिटेल फिल करके आप सभी को हम दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरा कॉलेज मिल चुका है, आपको ध्यान से ढूंढना है तभी यहाँ पर आपका कॉलेज मिलेगा। उसके बाद इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर मैं फिल कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं अपना जो कैप्चर है वो यहाँ पर मैं फिल कर लेता हूँ आपके सामने लाइव प्रूफ। तो यहाँ पर मैंने कैप्चर फिल कर लेता हूं। उसके बाद आप सभी को दिखाता हूं। तो यहां पर देखिएगा मेरा जो कैप्चर है वो फिल हो चुका है। उसके बाद सिंपली आपको नीचे सर्च के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च के बटन पर क्लिक करते हैं, आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आएंगे तो आपके सामने सारी डिटेल आ जाएगी। Student detail, student enrolment number आ जाएगा और फादर्स नेम आ जाएगा और यहाँ पर ईमेल आईडी आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट की जो भी डीओबी है वो भी यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद नीचे आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर Aadhaar e K Y C status pending दिखा रहा है, यानी कि अगर आपका इस प्रकार से पेंडिंग दिखा रहा है तो आप सभी को फ्री टैबलेट स्मार्टफोन का लाभ नहीं मिलेगा, तो आपको इसको केवाईसी करना है। अब केवाईसी करने के लिए यहाँ पर क्या करना है, जो नीचे एक ब्लिंक हो रहा है आपको इस पर क्लिक करना है, प्रमाण मेरी पहचान, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, वेरीफाई द लॉगिन यूजिंग, तो यहाँ पर नीचे दिया हुआ है तो आपको इस पर क्लिक करना है। किसी किसी के मोबाइल में ये ओपन नहीं होगा क्योंकि सर्वर की प्रॉब्लम आ जाती है, बहुत सारे लोग कर रहे हैं एक साथ। तो जैसे कि यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए हमारा यहाँ पर ओपन हो चुका है, इस प्रकार से आ जाएगा। ये हमारा देखिएगा इस प्रकार से यहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर आपको सारी डिटेल पहले से अगर अकाउंट बना है, ई प्रमाण पहचान पर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है मेरी पहचान पर, तो आप लोग देखिएगा। अगर नहीं बना है तो आप लोगों को यहाँ पर अकाउंट बनाना होगा। अगर बना है तो यूजर नेम पासवर्ड डाल सकते हैं, अगर नहीं बना है तो नीचे आप सभी को एक ऑप्शन मिला होगा न्यू यूजर साइन अप, यहाँ पर देखेंगे न्यू यूजर साइन अप मेरी पहचान, तो आपको यहाँ पर न्यू यूजर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिएगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर डालना है, उसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद आपको ओटीपी को फिल करना है। ध्यान रहे कि आपके मोबाइल नंबर पर, आपके आधार नंबर पर जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वही नंबर डालने की कोशिश करें, क्योंकि आगे जो ओटीपी वेरीफाई करेगा केवाईसी टाइम वो आपके आधार नंबर पे जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी के माध्यम से वो वेरीफाई करेगा, तो वही नंबर आपको डालना है। तो यहाँ पर आपको वो नंबर डाल के जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है, तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, फिल कर देंगे, वेरीफाई हो जाएगा, वेरीफाई बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नेम डालना है, यहाँ पर आप लोग देखिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी जेंडर नेम है वो सेलेक्ट करना है कि आपका जेंडर है। चलिए इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा आपको अच्छे से दिखाया, इसके लिए मैं यहाँ से डेस्कटॉप साइट को हटा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने हटा दिया है। उसके बाद यहाँ पर डेस्कटॉप साइड में आप करेंगे तो आपका फॉर्म जो 100 परसेंट यहाँ पर होने के चांस हैं। तो यहाँ पर देखिएगा आपको पर्सनल मैसेज में क्या डालना है, यहाँ पर सबके सामने प्रॉब्लम आती है। तो पर्सनल मैसेज में आपको अपने फादर का नेम डालना है। उसके बाद यूज़र नेम, जैसे कि आप इंस्टाग्राम वगैरह में अकाउंट बनाते हैं तो यूज़र नेम आपका जैसे नाम है पवन कुमार, तो पवन कुमार थ्री टू वन ऐसे करके यूज़र नेम अपना बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, जैसे कि पासवर्ड में आपके नंबर होने चाहिए, जो भी अंक होने चाहिए, कुछ भी आप एट the rate करके इस तरीके से आप अपना पासवर्ड को यहाँ पर बना सकते हैं। कंफर्म पासवर्ड में वही पासवर्ड आप लोग डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चर फिल करना है, जैसे जीरो प्लस नाइन कितना होता है तो नाइन होता है, तो नाइन आपको यहाँ पर इंटर करना है। अगर आपको कैप्चर समझ में ना आए तो यहाँ से रिफ्रेश भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारी जानकारी मैं फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद मैं आपको साइन अप के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करने से पहले इस बॉक्स को टिक कर देना है। तो मैं सारी जानकारी फिल कर लेता हूँ, उसके बाद साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। ऐसे ही आप साइन अप पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, आधार ई के वाई सी। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होगा, जो कि मैंने यहाँ पर फिल कर लिया है। आधार नंबर है उसे मैंने हाइड करके रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर डॉट डॉट आपको दिख रहा है यहाँ। उसके बाद यहाँ पर आप सभी को मैं ज़रूरी जानकारी बता दूं कि आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसी नंबर पर अब ओटीपी जाएगा। पहले जो नंबर पर जा रहा था उससे मतलब नहीं है, पहले जो नंबर पर जा रहा था उस पर अब नहीं जाएगा। अगर आपका सेम नंबर है तो ठीक है, वरना आपके आधार कार्ड में जो नंबर लिंक होगा उस नंबर पर ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे। अगर आप मोबाइल में ओटीपी चाहते हैं या अपने ईमेल में चाहते हैं, आपके आधार कार्ड में ईमेल अपडेट होगा तो आप ईमेल में भी ओटीपी ले सकते हैं, लेकिन मैं मोबाइल में लेना चाहता हूँ तो मोबाइल पर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर सारी नियम और शर्तें हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिएगा, आपको मैं एक छोटी सी जानकारी बता दूं कि मोबाइल में ज़्यादा वर्क नहीं करता, यानी कि किसी किसी मोबाइल में हो जाता है। यहाँ पर जैसे कि डेस्कटॉप साइड में अगर ऑन करके आप लोग करेंगे तो मैक्सिमम यहाँ पर कुछ लोगों का हो जाता है, लेकिन मोबाइल में सही से वर्क नहीं करता, प्रॉब्लम आ जाती है, सर्वर प्रॉब्लम आ जाती है। तो अगर आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप से करिएगा, तो लैपटॉप से आप अच्छे से कर पाएंगे। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो आप किसी भी साइबर कैफ़े में जाकर, जनसेवा केंद्र में जाकर आप डायरेक्ट अपना जो अंगूठे के माध्यम से, यानी कि अपना अंगूठा लगाकर आप वहां पे केवाईसी कर सकते हैं। उसके बाद यहां पर मैंने ये जो कैप्चर दिया हुआ है, ये कैप्चर को मैं फिल कर लिया है। बारह पाँच सत्रह होते हैं तो मैंने सत्रह फिल कर लिया। उसके बाद वेरीफाई E-Kyc के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो किसी किसी का तो हो जाता है, किसी में इस प्रकार का प्रॉब्लम आ जाता है, जैसे कि यहाँ पर कुछ शो ही नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब मोबाइल में सही से वर्क नहीं करता है।
हो सकता है तो आपको एक बार डेस्कटॉप साइड में ऑन करके देख लेना। यहाँ पे डेस्कटॉप साइड में ऑन करेंगे तो बिल्कुल कंप्यूटर जैसा यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अगर इससे होता है तो करके देख लेना। तो अगर आपका मोबाइल से ओटीपी के माध्यम से हो जाता है तो ठीक है, वरना किसी भी जनसेवा केंद्र में जाकर अपना अंगूठे के माध्यम से यानी कि फिंगरप्रिंट के माध्यम से आप अपनी केवाईसी करा सकते हैं, वहाँ पर आसानी से हो जाएगी। मोबाइल में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी तो आप लोग सेम प्रोसेस है। अगर उनको नहीं पता है, दुकान वाले को, जनसेवा केंद्र वाले को नहीं पता है, तो आप पूरा प्रोसेस बता दीजिएगा। आप लोग इस प्रकार से हमारी जो केवाईसी है वो कर दीजिएगा, तो वो लोग यहाँ पर आपकी केवाईसी कर देंगे और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद फिर से आप स्टेटस चेक करेंगे तो वहाँ पर आपका पेंडिंग की जगह वेरीफाइड हो जाएगा। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।